दोस्तों, बिहार से बेहद बड़ी खबर सामने आई है। इतनी बड़ी खबर है जो भारतीय जनता पार्टी को बेचैन करने के लिए काफी है। Tejashwi yadav ने 4 सितंबर को अपने सभी विधायकों, सभी सांसदों को पटना बुला लिया है। सारे विधायक, सारे सांसद पटना तलब किए गए हैं। Tejashwi yadav और लालू प्रसाद यादव इन विधायकों और सांसदों के साथ मीटिंग करेंगे, मंथन करेंगे, आगे की रणनीति तय करेंगे। अब दोस्तों, जाहिर सी बात है कि यह मीटिंग किस वजह से बुलाई गई है, जाहिर सी बात है यही कहा जाएगा कि पार्टी को मजबूत करना है, संगठन को मजबूत करना है, तमाम उद्देश्य है, लेकिन ये लुकी छुपी बात है। मैं आपको एक तारीख याद दिलाता हूं, 9 अगस्त 2022, ऐसी ही एक मीटिंग, विधानमंडल दल की मीटिंग लालू प्रसाद और Tejashwi yadav ने बुलाई थी और उसी दिन एक मीटिंग नीतीश कुमार ने बुलाई थी। वो मीटिंग भी विधानमंडल दल की थी। और उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, उसके बाद नीतीश कुमार इस्तीफा देते हैं, भाजपा से अलग होते हैं, Tejashwi yadav के साथ आ जाते हैं, सरकार बन जाती है, बिहार में बड़ा खेल हो जाता है। और एक बार फिर अगस्त खत्म हो चुका है, सितंबर आ गया है और सितंबर के महीने में 4 सितंबर को Tejashwi yadav ने एक ऐसी मीटिंग बुला दी है जो भारतीय जनता पार्टी के होश उड़ाने के लिए काफी है। चर्चा यह है कि इस बैठक में इस बात पर मंथन किया जाएगा कि आगे की रणनीति क्या होगी। और दूसरी तरफ आप देखिए, नीतीश कुमार की चुप्पी, जातिगत जनगणना का मुद्दा नीतीश कुमार ने उठाया। अब आरजेडी के नेता पूछ रहे हैं कि नीतीश कुमार बताएं कि उनका स्टैंड क्या है। आर्थिक आधार पर जो सर्वेक्षण बिहार में हुआ उस पर नीतीश कुमार का अगला स्टैंड क्या है। आरक्षण की जो सीमा बनाई गई जिसको सुप्रीम कोर्ट से झटका लगा, उस पर नीतीश कुमार ने आगे क्या सोच रखा है। यानी नीतीश कुमार पर दबाव बनाने की तैयारी है और नीतीश कुमार खामोश हैं, चुप हैं, बोल नहीं रहे। केसी त्यागी से प्रवक्ता का पद ले लिया, ललन सिंह को अपनी टीम में शामिल नहीं किया, मनीष वर्मा को महासचिव बना दिया। यानी नीतीश कुमार लगातार फैसले लेते जा रहे हैं। ललन सिंह के जितने करीबी नेता थे सबको आउट कर दिया। बिहार में नीतीश कुमार कब क्या करेंगे, मैं बार-बार इस बात को कहता हूं और मैं फिर कह रहा हूं कि नीतीश कुमार कब क्या करेंगे इसके बारे में कोई आकलन नहीं हो सकता। कोई बड़ी बात नहीं कि पटना में आरजेडी की मीटिंग खत्म होते होते नीतीश कुमार कोई स्टेप ले लें, नीतीश कुमार कुछ ऐसा कर दें जो बिहार की राजनीति में भूचाल ला दे। और इस बार भूचाल सिर्फ पटना में नहीं आएगा, सिर्फ बिहार में नहीं आएगा। अगर नीतीश कुमार कोई कदम बढ़ाते हैं, कोई कदम चलते हैं, अगर नीतीश कुमार Tejashwi के साथ खड़े होते हैं, क्योंकि मजबूरी है नीतीश कुमार की, अगले साल विधानसभा का चुनाव है, जातिगत जनगणना बड़ा मुद्दा है, आरक्षण की सीमा बड़ा मुद्दा है। अगर नीतीश कुमार इस पर अपनी लाइन क्लियर नहीं करते हैं तो जेडीयू को दो चार सीटों के भी लाले पड़ जाएंगे दोस्तों। इसलिए नीतीश कुमार के लिए अब यह मजबूरी बन गई है कि उनको अपना अगला फैसला बताना होगा, अगला कदम बताना होगा। बिहार की जनता के सामने स्पष्ट होकर अपनी बात रखनी पड़ेगी। मैं बार बार कह रहा हूं, अगर वो लाइन क्लियर नहीं कर रहे हैं तो ये जेडीयू का ही नुकसान हो जाएगा। और इसीलिए अब बिहार में ये चर्चाएं चल रही हैं, क्योंकि अचानक जो Tejashwi ने मीटिंग बुलाई है विधायकों और सांसदों की, ये कहीं बड़े राजनीतिक खेल के पहले का होमवर्क तो नहीं है। और मैं बार बार आपसे ये बात कह रहा हूं, फिर कह रहा हूं कि नीतीश कुमार का स्टेप सिर्फ बिहार में भूचाल नहीं लाएगा, नीतीश कुमार का स्टेप इस बार दिल्ली में भी भूचाल लाएगा, क्योंकि उन्हीं के कंधों पर narendra modi की सरकार टिकी है, narendra modi प्रधानमंत्री हैं। नीतीश कुमार और नायडू को अगर आप अलग कर दीजिए तो narendra modi की सरकार तुरंत गिर जाएगी दोस्तों। बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला है, इस बात को जहन में रखिए, ध्यान में रखिए। और उसके बाद आप देखिए कि tejashwi yadav और लालू ने अचानक विधायकों और सांसदों को बुला लिया। अभी बिहार में ऐसा कुछ नहीं हो रहा, ना सत्र है, चुनाव में एक साल का टाइम है, ना दिल्ली में कोई हलचल है, फिर भी ये मीटिंग। अब मीटिंग का एजेंडा तो पार्टियां आपको यही बताएंगी, गोदी मीडिया आपको यही बताएगी कि संगठन का काम है, संगठन को मजबूत करने का काम है, आगे की चर्चा करनी है। लेकिन अंदर क्या होता है दोस्तों, अंदर कौन-कौन सी चर्चाएं होंगी, अंदर कौन सा एजेंडा तैयार हो रहा है, वो कौन सी तैयारी है, क्या कोई बड़ी सेंधमारी करने की तैयारी हो रही है, क्या नीतीश कुमार के लिए रेड कारपेट बिछाने की तैयारी हो रही है, क्या नीतीश कुमार के लिए स्वागत की तैयारी है, क्या नीतीश कुमार ने ठान लिया है कि उनको एक बार फिर बिहार में बदलाव कर देना है। अब दोस्तों ये तो मीटिंग के बाद ही साफ हो पाएगा, लेकिन पटना में इस मीटिंग की चर्चा हर चौराहे पर है, हर चौराहे पर चर्चा है। मीडिया भी सतर्क है, तैयारियां पूरी कर रही हैं कि 4 सितंबर बेहद खास दिन होने वाला है बिहार की राजनीति के लिए, बिहार की सियासत के लिए और बिहार के आने वाले वक्त के लिए, क्योंकि Tejashwi और लालू ने यह मीटिंग बुलाई है और नीतीश कुमार खामोश हैं, चुप हैं, वो किसी मुद्दे पर कुछ नहीं बोल रहे। एक लंबे वक्त से नीतीश कुमार चुप हैं। नीति आयोग की बैठक में नहीं गए थे, झारखंड में चुनाव लड़ने के संकेत दे रहे हैं, यानी एनडीए में भी सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। बिहार की राजनीति में क्या कुछ होने वाला है दोस्तों? क्या कोई बड़ा बदलाव, बड़ा परिवर्तन, क्या कुछ ऐसा हो जाएगा जो भारतीय जनता पार्टी को बड़ी मुश्किल में डाल देगा? सवाल बेहद अहम है दोस्तों ये, और इस सवाल का जवाब तलाशना भी अहम है।
इस खबर के बारे में आपकी जो भी राय है, आपके जो भी समीकरण है और बिहार को आप किस तरह से देख रहे हैं, क्या आपको लग रहा है क्या कुछ होने वाला है, क्या फिर कोई एक नई शपथ होने वाली है, इस खबर पर अपनी राय जरूर दीजिएगा दोस्तों। आपकी राय बेहद महत्वपूर्ण है और ulta chasma uc को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नमस्कार।